हेलो एवरीवन, शुरू कर रहे हैं रुक्मिणी का क्वेश्चन नंबर 76। नंबर सिस्टम के सभी क्वेश्चन जो दिए हुए हैं बहुत आसान है सब, क्योंकि प्रीवियस में पूछा ही आसान है। ठीक है, आसान सवालों से आपका नौकरी होने वाला है, तो इसमें लगिए जम के। सवाल था 76, पिछले क्लास में 75 क्वेश्चन तक किए थे, अभी 76 नंबर क्वेश्चन देख रहे हैं। क्वेश्चन है कि जीरो टू थ्री सिक्स सेवन सात अंकों सात से बनने वाली पांच अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या और छोटी से छोटी संख्या में कितना अंतर है। देखिए, अगर मुझे पांच अंकों की बनानी है तो सभी का यूज करना है। ध्यान रहे, जीरो अगर पहले लेते हैं तो संख्या बनेगा, छोटी संख्या बनाने के लिए सबसे पहले छोटा बड़ा फिर ऐसे बढ़ते जाएगा। लेकिन जीरो पहले नहीं ले सकते हैं, क्योंकि जीरो लेंगे तो ये आपको जीरो का पहले रहने पर कोई वैल्यू नहीं होता है। इसीलिए जब संख्या बनानी हो तो जीरो पहले नहीं लीजिएगा। लेकिन हाँ, इसको ये लिखेंगे गलत हो जाएगा, आप लिखिए दो जीरो थ्री सिक्स सेवन, ये हमारा बना पांच अंकों की छोटी संख्या। बड़ी से बड़ी संख्या में सबसे पहले बड़ा को लिखना है, यानी कि अगर बड़ा को लिखेंगे तो मैं लिख सकता हूँ बड़ा को सात पहले, फिर उसके बाद छः, फिर उसके बाद तीन, फिर उसके बाद दो, फिर उसके बाद जीरो। यानी बड़ा लिखना है तो पहले बड़ा का लिखिए और फिर छोटा लिखते जाइए। घटाना है आपको आला, ये तीन होगा, लास्ट में तीन दो अंकों का है, यानी कि यहाँ पर एक हो गया, छः पाँच ग्यारह पाँच हो गया, ये बच गया दो, नौ तीन बारह नाइन, और ये फाइव और ये five, five five nine five three, तो ये ऑप्शन बी में है। मुझे लगता है कि आप समझ गए होंगे कि छोटी संख्या बनाना है तो छोटी को सबसे पहले रखना है, फिर उसके बाद बड़ा, फिर उसके बाद बड़ा, फिर उसके बाद बड़ा। लेकिन ध्यान रहे अगर जीरो है तो जीरो पहले रख देंगे तो वो पांच अंकों की ना बन के चार ही अंकों बन के अंकों की बनेगी, इसलिए आपको ये बात ध्यान देना है। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। कहता है कि दो संख्याओं का योग चालीस है, दो संख्याओं का योग चालीस है और उनके गुणनफल तीन सौ पचहत्तर हैं, तो उनके व्युत्क्रमों का योग, व्युत्क्रम मतलब होता है उल्टा, इनवर्स, रेसिप्रोकल। जैसे ए और बी अगर योगफल दिया हुआ है, दोनों का योगफल ए प्लस बी दिया हुआ है आपको चालीस और दोनों का गुणनफल दिया हुआ है तीन सौ पचहत्तर, ठीक है। अब ये कह रहा है व्युत्क्रमों का योग, यानी कि वन बटा ए प्लस वन बटा बी निकालिए, ये बोल रहा है, उनका इनवर्स का योग पूछ रहा है। अगर मुझे ये निकालना है तो मैं क्या करूंगा, ये निकालना है तो मैं इनका एलसीएम ले सकता हूँ, ए बी एलसीएम लूँगा तो मुझे मिलेगा ए प्लस बी मिलेगा, ठीक है। अगर मुझे ए प्लस बी मिलेगा, अर्थात यहाँ पर तो मिला हुआ है ए प्लस बी भी है और ए बी भी है, यानी कि अगर यही निकालना है तो मैं लिख सकता हूँ चालीस बटा में तीन सौ पचहत्तर, कैलकुलेट कीजिएगा आंसर आ जाएगा। पाँच से कट रहा आठ पचे चालीस, आठ ऑप्शन वाला एक ही वो है ही ऊपर में, यही मारिए आप, लेकिन काट के देखिए आठ से आठ पचे चालीस और पचहत्तर पचे तीन सौ पचहत्तर, तो ये एट अपॉन सेवेंटी फाइव इसका आंसर होगा, ठीक है। मुझे लगता है कि बात समझ में आया होगा। पढ़ता हूँ अगले सवाल, एक काम करता हूँ अगले सवाल को निकालता हूँ। सवाल सेवेंटी एट, सेवेंटी एट कह रहा है कि दो संख्याओं, फिर वैसा ही कह रहा है, दो संख्याओं का योग नाइन है, उनके व्युत्क्रमों का योग अगर दिया हुआ है, यानी कि दो संख्याओं का अगर मुझे पता है कि दो संख्याओं का योग, देखिए दो संख्याओं का योग है और गुणनफल है तो व्युत्क्रम निकल जाता है। योग अगर एक्स है और गुणनफल वाई है तो उनके व्युत्क्रमों का योगफल यानी कि वन बटा ए प्लस वन बटा बी बराबर होता है ए प्लस बी बटा ए बी, यानी कि यह हो जाता है एक्स बटा वाई, जो कि पहले वाले सवाल में देखें। यहाँ पर कह रहा है कि दो संख्याओं का योग नौ नौ दिया हुआ है, यानी कि मैं दोनों संख्याओं का योग ले लूंगा, ए प्लस बी बराबर नाइन और व्युत्क्रमों का योग यानी कि निकालना है तो वे संख्याएं क्या, नहीं व्युत्क्रमों का योग दिया हुआ है, यानी कि अवर दिया हुआ है क्या, ए प्लस बी मेरा है और व्युत्क्रमों का योग यानी कि ए प्लस बी, व्युत्क्रमों का योग ए प्लस बी बटा ए बी होता है, ये दिया हुआ है आपको कितना, एक बटा दो। तो सोचिए जरा, क्या समझ में आ रहा है बात, व्युत्क्रमों का योग ये वाला आता है, ठीक है, और वो दिया हुआ है मेरा कितना, ए प्लस बी बटा ए बी यानी कि हाफ, और इन दोनों के माध्यम से हमें पता है कि अगर नौ है और ये भी है तो लिख मिलेगा नौ बटा ए बी बराबर हाफ, यानी कि ए बी बराबर नौ दूना अठारह, ए बी बराबर अठारह। अब ज़रा समझिए कि आपको मिला हुआ है, आपको मिला हुआ है ए प्लस बी बराबर नौ और ए बी बराबर मिला हुआ है अट्ठारह, तो आपको निकालना है यदि वे संख्याएं, तो आप क्या कर सकते हो, हिट एंड ट्रायल भी दे सक देख सकते हो। छः और तीन नौ हो रहा है और छः तरी अट्ठारह हो रहा है, यानी सिक्स और थ्री ऑप्शन से भी आप लगा सकते थे। बाय द वे किसी बच्चे को अगर निकालना है ये, तो आप क्या कीजिए कि ए प्लस बी बराबर दिया हुआ है नाइन, ए माइनस बी निकालिएगा तो ये रूट अंडर ए स्क्वायर यानी नाइन का स्क्वायर माइनस टू इंटू अठारह होगा। माइनस वाला निकालना है तो यहाँ पर प्लस रखिएगा, सॉरी माइनस वाला निकाल रहे हैं आप ना, तो माइनस निकालिए और यहाँ पर लिखिए ए स्क्वायर माइनस कितना था, चार इंटू अट्ठारह, तो अठारह चौक बहत्तर और नौ नवा इक्यासी, इक्यासी में से बहत्तर जाएगा आपको नाइन बचेगा, और नाइन का अंतर कितना वर्गमूल होगा, तीन। तो अगर ए प्लस बी बराबर नाइन दिया हुआ है और ए माइनस बी बराबर थ्री दिया हुआ है तो ए बराबर नौ प्लस तीन बटा दो हो जाएगा, यानी नौ तीन बारह बटा टू यानी कितना हो जाएगा, सिक्स। तो यही मिल रहा था ए बराबर और बी बराबर मिल जाता हमारा। बी बराबर कैसे सोचेंगे, नाइन माइनस थ्री बटा टू। लेकिन जरा सा सोचिए कि ये बड़ा लेंदी हुआ, आपको अगर दिख रहा था कि सर ए इंटू बी बराबर आपका अट्ठारह है और ए प्लस बी बराबर कितना है, ए ए प्लस बी बराबर नौ है, तो छः और तीन तो टूट ही रहा है। अगर आपको ये दिख रहा था ये ए इंटू बी बराबर क्या है, ए प्लस बी बराबर नौ आ गया यहाँ से, ए प्लस बी बराबर नौ देल था, दोनों का योग नौ देल था, और अट्ठारह मैंने निकाल लिया यहाँ से। अगर अट्ठारह निकाल लिया और योग दिया हुआ था तो मुझे हिट एंड ट्रायल से सोचना चाहिए कितना, छः और तीन, यानी कि मैं इसको ले सकता हूँ तीन छः और इसको तीन, तो छतरी अठारह भी हो रहा है और छः तीन नौ भी हो रहा है, तो फिर ये करने से बच जाएंगे। लेकिन ये भी आपको बताया जाता हुआ क्लास में, और समझना चाहिए <clears throat> कि प्लस वाला से माइनस निकालना है, माइनस वाला से प्लस निकालना है, तो कैसे करेंगे। देखो ये भी बात समझ लीजिए, मुझे लगता है कि आप लिख लिए होंगे, पॉज करके लिख लीजिएगा, मैं बता रहा हूँ, ध्यान दीजिएगा। कभी भी अगर आपको ए प्लस बी दिया है और ए प्लस बी बराबर दिया हुआ है एक्स और ए इंटू बी बराबर दिया हुआ है वाई और एक्स ए माइनस बी निकालना है, तो ए माइनस बी निकालना है तो रूट अंडर प्लस माइनस दोनों ले सकते हैं, लेकिन प्लस में भी काम चलेगा। Root under a x x square जो भी वैल्यू दिया है यहाँ पर, और माइनस अगर प्लस वाला से निकाल रहे हैं तो यहाँ माइनस लिखेंगे, फोर इंटू वाई लिख देंगे। या फिर अगर मान लीजिए ये तो हो गया हमारा पल, ये प्लस वाला दिया हुआ है तो माइनस वाला निकालने के लिए, ठीक है। अगर मुझे दिया हुआ है क्या, हमारा दिया हुआ है, अगर माइनस वाला ही दिया हुआ है एम और गुणनफल दिया हुआ है एन और मुझे इससे प्लस वाला निकालना है, तो कुछ नहीं करेंगे, root under m square, minus वाला से निकाल रहे हैं तो यहाँ पर प्लस वाला लेंगे और फोर इंटू एन लिखेंगे, यानी फोर रहना चाहिए, वही रहेगा। तो ये आपको दोनों मदद करता है, डायरेक्ट प्लस वाला से माइनस वाला निकालने में और माइनस वाला से प्लस वाला निकालने में। मुझे लगता है कि बात समझ में आ रहा होगा। ये है, इसीलिए ये यूज़ किए थे। लेकिन हिट एंड ट्रायल से दिखेगा तो कोई यूज़ नहीं, इनका कोई मतलब नहीं है। तो मुझे लगता है कि जिनको ये समझ में आता है बात वो आपको कर लेंगे। एक दो एग्जाम्पल लेकर भी देख सकते हैं आप लोग, ठीक है। पढ़ता हूँ अगले सवाल की तरफ। एक विद्यार्थी ने जितने सवाल सही हल किए उससे दोगुने गलत हल किए। एक विद्यार्थी जितने सवाल सही हल किए उससे दोगुने गलत हल किए।
एक विद्यार्थी जितने सवाल सही हल किए उससे दोगुना क्या किया, गलत हल किया, ठीक है। और उसने 48 सवालों को हल किया। भाई साहब सही से दुगना गलत है, सही जितना उससे दुगना कौन है, गलत है। सही एक तो गलत कितना, दो, यानी टोटल कितने, तीन सवालों में सही एक किया और दो गलत किया, तो तीन बराबर कितना, तीन हमारा नहीं है सवाल, सवाल टोटल कितना है अड़तालीस, यानी तीन बराबर अड़तालीस है, तो एक बराबर कितना, एक बराबर सोलह, अर्थात सोलह सही हुआ और सोलह दूना बत्तीस गलत हुआ, ठीक है। ये राइट और रॉन्ग, और यहाँ <clears throat> दो हमारा गलत हुआ तो दो हो जाएगा सोलह दूना बत्तीस। आप समझ रहे होंगे, सोलह सही बत्तीस गलत, आगे अड़तालीस, तो सही हल किए सवालों की संख्या कितना है। आसानी, आसान सवाल पूछ रहा था ये, आपको समझ में आ रहा होगा कि तीन बराबर अड़तालीस है तो एक बराबर सोलह होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। एक कप्तान, देखो ऐसी नंबर सी, आ, नंबर सिस्टम के क्वेश्चन ऐसे ही कुछ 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 रहता है जो कि आसानी से आप सोचिएगा और बनेगा। सवाल देखिए कह रहा था, कप्तान और सैनिकों को मिलाकर बारह सौ लोग हैं, बारह सौ व्यक्ति हैं। एक समूह रेल यात्रा पर कर रहे हैं, एक रेल में ट्रेवल कर रहे हैं, कप्तान भी है उसमें और सैनिक हैं, और टोटल बारह सौ हैं। अब कहता है कि प्रत्येक पंद्रह सैनिकों के लिए एक कप्तान है, प्रत्येक पंद्रह सैनिकों के लिए एक कप्तान है, तो उस समूह में कप्तानों की संख्या कितनी है, यानी पंद्रह सैनिक तो एक कप्तान। सेम क्वेश्चन है, वहां पर था वैसा ही है ये। सैनिक टोटल कितना, पंद्रह, तो प्रत्येक सैनिक पंद्रह सैनिक पर एक कप्तान, तो कप्तान कितना, तो एक, यानी कि कप्तान और सैनिक का अनुपात पंद्रह अनुपात एक है, पंद्रह और एक सोलह, यानी सोलह बराबर कितना है, बारह सौ। देखो मेरे हिसाब से जो रेशियो में मानते हैं वो नीचे रखेंगे और रियल वाला चीज़ को ऊपर रखेंगे, यानी कि सैनिकों की कुल संख्या मेरे अनुसार आ रहा है सोलह और रियल में दिया है बारह सौ, तो बारह सौ को ऊपर रखेंगे और रियल को रेशियो को नीचे रखेंगे। अगर मुझे किसी चीज़ को जिसमें बदलना है उसको ऊपर रखेंगे, जो निकालना, जैसे हम मान लो कि सोलह रेशियो है और उसी को रियल में कह रहे हैं बारह सौ। अब देखिए यदि प्रत्येक बारह पंद्रह सैनिक के लिए कप्तान है तो उस समूह में कप्तानों की संख्या कितनी है, कप्तान कितना था हमारा पंद्रह पर एक ना, तो पंद्रह और एक सोलह, सोलह बराबर बारह सौ, टोटल बारह सौ है, तो सोलह बराबर बारह सौ, उसमें कप्तान कितना है एक, सोलह के लिए एक कप्तान ना, कुल संख्या सोलह तो उसमें कप्तान कितने एक, तो कुल संख्या बारह सौ तो उसमें कप्तान कितना, बगल में रखिए एक, सोलह से काट दीजिएगा, काटने के लिए चार चौका सोलह और तीन चौका बारह, ये पच्चीस या पचहत्तर बार में कट जाएगा, यानी seventy five percent, seventy five captain हैं इसमें, समूह में पचहत्तर लोग, पचहत्तर कैप्टन हैं। समझ में आ रहा है, सैनिक और कप्तान का हर एक पंद्रह सैनिक पर एक कप्तान है। आगे बढ़ते हैं।
किसी संख्या को चार सात से उत्तरोत्तर, पिछले क्लास में क्रमवार डिवीजन के बारे में बताए थे। उत्तरोत्तर भाग देने का मतलब कि भागफल में भाग देना, क्रमवार भाग, इसको उत्तरोत्तर भाग भी बोलता है। किसी संख्या में किससे भागा दे रहे हैं हम? किसी संख्या में भागा दे रहे हैं चार और सात से, तो शेष क्या बच रहा है? अगर भाजक आपका, भाजक आपका चार और सात है तो शेष आपका दो अनुपात दो और वन है। अब जरा सोचिए, यानी किसी संख्या में क्रमवार, पिछला वीडियो देखिएगा उसमें क्रमवार डिवीजन को हम सिखाए हैं, वही उत्तरोत्तर बोलता है। उत्तरोत्तर मतलब क्रमवार, क्रमवार भाग देते हैं तो ऐसे, तो उसी संख्या में अट्ठाईस से भाग दिया जाए तो शेषफल क्या होगा? देखिए यहां पर संख्या निकालिए, संख्या निकालने के लिए क्या करना है आपको, क्रमवार, ये संख्या निकालने के लिए ये सबसे छोटी संख्या निकलता है, सबसे छोटी संख्या। वैसे संख्याएं अनंत हैं, संख्या निकालने का तरीका क्या है? संख्या निकालने का तरीका है ये इनका जो जिस जो भाजक है चार और सात, उसका एलसीएम, संख्या बराबर क्या होगा? भाजक है उसका एलसीएम इंटू के और प्लस इंटू के और प्लस छोटी संख्या, ठीक है, ये फॉर्मूला है। लेकिन आप बहुत सारे सवाल केवल छोटी संख्या से ही बना सकते हैं। तो छोटी छोटी संख्या निकालने के लिए इसको इससे गुना करिएगा और इसको जोड़िएगा, तो गुना करिए, एक गुने चार, चार हुआ, और चार और दो छः, यानी छोटी संख्या क्या मिला हमको? छोटी संख्या मिला छः। अब छः में अट्ठाईस से भाग देंगे तो छः ही रहेगा, छः में अट्ठाईस से भागा देंगे तो क्या होगा? छः होगा। लेकिन अगर मुझे संख्या पूछा रहता तो सत चौक अट्ठाईस के प्लस छः लेते, इसमें के का वैल्यू जितना पुट करते जाइएगा उतना वैसी संख्या निकलते जाएगा जिसमें चार और सात से भाग देंगे क्रमवार, तो शेषफल कितना बचेगा? दो और एक। तो समझिएगा, सबसे छोटी संख्या निकालने के लिए क्रॉस ऐसे गुना करते हैं, जोड़ते हैं, फिर आगे गुना करेंगे, फिर जोड़ेंगे, ऐसे करते जाते हैं। लेकिन अगर संख्या निकालना है तो एलसीएम के साथ के और छोटी संख्या लिखे। मुझे लगता है कि बात स्पष्ट हुआ होगा। ये पिछले वीडियो में भी बताया गया है डिटेल रूप से, वहां जाके क्वेश्चनों को देखिए। क्रमवार डिवीजन, सक्सेसिव डिवीजन बोलते हैं इंग्लिश में इसको। सवाल अगला है कि वह वह बृहतम संख्या, बड़ी संख्या, बृहतम मतलब बड़ी, जो कि एक्स जिसके लिए संख्या इतना तीन से विभाज्य है। X बृहत्तम अंक x, यानी कि x बड़ा से बड़ा लेना है तो पाँच x seven nine three x four है। अब मुझे x के जगह पर बड़ा संख्या लेना है जो तीन से कटे। तीन से कटने के लिए मैं बता रखा हूं कि डिजिट सम तीन होना चाहिए, यानी सम ऑफ ऑल डिजिट, यानी सभी अंकों का योग तीन से कटना चाहिए। तीन होना नहीं चाहिए, तीन से कटना चाहिए। जैसे अच्छा डिजिट सम का नियम बताए थे कि नाइन बराबर डिजिट सम में क्या करते हैं, डीएस में क्या करते हैं, नाइन बराबर क्या लेते हैं, जीरो, और नौ से बड़ा रहता है तो उसके अंकों को जोड़ते हैं। जैसे इसका डिजिट सम कितना होगा, देखिए इसका डिजिट सम निकलेगा, इसका डिजिट सम निकलेगा नौ कटने वाला है, ये तीन है और पाँच और चार है, ये भी कटने वाला है नौ। इसका डिजिट सम सात तीन दस, यानी दस प्लस टू एक्स मिल रहा है डिजिट सम। दस का भी डिजिट सम आप क्या ले सकते हैं पता है, दस का डिजिट सम आप ले सकते हैं एक प्लस जीरो एक, यानी कि एक प्लस टू एक्स मिल रहा है ये। अब सोचिए मुझे एक्स का वैल्यू ऑप्शन में से ऐसा लेना है जो कि बड़ा वैल्यू भी हो और तीन से काटता हो। जैसे मान लो कि अगर नौ रखता हूं तो नौ दूनी अट्ठारह और एक उन्नीस, उन्नीस का डिजिट सम होता है दस और दस तीन से नहीं कटेगा। सात ले रहा हूं तो सात दूना चौदह, चौदह और एक पंद्रह, पंद्रह तीन से कटता है और इसीलिए इसका आंसर हो जाएगा कौन, बी। क्योंकि बाकी तो इससे छोटे हैं तो इसको क्यों चेक करूंगा, मुझे बड़ा चाहिए था तो मैं पहले बड़ा चेक किया नौ को, तो नौ दूनी अट्ठारह और एक उन्नीस हुआ, उन्नीस का डिजिट सम नौ और एक दस हुआ तो नहीं कटेगा। मुझे लगता है कि बात समझ में आ रहा होगा कि डिजिट सम तब कटेगा जब एक्स का वैल्यू सात लेंगे, तो सात दूना चौदह और एक पंद्रह। केयर करेंगे डिजिट सम, दस का डिजिट सम कितना एक, जहां नौ से ज्यादा हुआ उसके अंकों का योग निकालिए और नौ है तो जीरो लिखेंगे। मुझे लगता है बात समझ में आ रहा होगा। बढ़ते हैं। अभी देखिए रिमाइंडर थ्योरम का ये क्वेश्चन दिया, ये सब सारे बेहद आसान सवाल है लेकिन आपको थोड़ा सा केयर करना है। इकाई अंक निकालना है तो केवल इकाई से मतलब, शेषफल निकालना है तो केवल शेष से मतलब। जैसे इसमें अगर आठ से भागा दे रहे हैं तो रिमाइंडर क्या होगा, इसमें पावर छोड़ दीजिए आप, इसी में भागा दीजिए बेस में, तो बेस में भागा देंगे तो आठ में नौ से नौ में आठ से भागा देंगे तो शेष कितना बचेगा एक, और पावर ज्यों का त्यों लिखिए छः और प्लस वन बटा आठ, यानी कि रिमाइंडर हो जाएगा टू बटा एट, यानी कि अल्टीमेटली रिमाइंडर होगा टू, यही इसका आंसर होगा। यानी कि काट दीजिएगा, काट नहीं सकते हैं, जितना से भागा देना वो नीचे रहेगा आपका, ठीक है। आगे देखते हैं सवाल 83 के बाद 84।
84 में कह रहा है कि दो अंकों की एक संख्या अपने अंकों के योग के पांच गुनी है। देखिए भाई साहब, दो अंकों की संख्या के बारे में बढ़िया से विचार कीजिए। कभी भी दो अंकों पर आधारित संख्या दे और उसके स्थान बदले, जैसे इसमें कह रहा है कि दो अंकों की एक संख्या अपने अंकों के योग का पांच गुनी है और यदि संख्या में नौ जोड़ दिया जाए तो अंकों के स्थान परस्पर क्या हो जाते हैं, बदल जाते हैं। कभी भी कोई भी दो अंकों की संख्या के अंकों के स्थान बदलने पर सवाल देगा तो आपको क्या करना है, अगर दो अंकों के स्थान बदलने पर देगा तो दस ए प्लस बी एक संख्या है, दूसरी संख्या दस बी प्लस ए। अगर अगर ए बी एक संख्या है तो संख्या का फॉर्म सही क्या है, दस ए प्लस बी, और उसके स्थान बदलने पर, स्थान बदलने पर संख्या बनता है दस बी प्लस ए, और इनका अंतर जो होता है, अंतर इसमें से घटेगा तो ए घटेगा तो नाइन होगा और बी घटेगा इसमें तो minus nine, minus nine B होगा, यानी कि nine into A minus B होगा। यानी कि जो संख्या है उनके अंकों को स्थान बदलेंगे तो उनका अंतर जानते हैं क्या होगा, अंकों के अंतर का नौ गुना होगा। अंतर, संख्या का अंतर, जैसे मान लीजिए कि सड़सठ है, सिक्सटी सेवन है और सेवेंटी सिक्स है, तो इनका अंतर निकालिएगा तो आपको सात और छह का अंतर कितना था, एक, तो एक गुने नौ यानी नौ का अंतर होगा, ये नौ आ रहा होगा इनका अंतर, इनका, इनका अंतर कितना आया नौ। अगर मान लीजिए दो अंकों वाली संख्या लेते, दो, सॉरी दो अंतर वाली संख्या लेंगे, पांच और तीन, दो अंक वाला है, इसके अंतर बदलेंगे तो अठारह आएगा अंतर, क्योंकि अंकों के बीच का अंतर कितना है, दो है, तो अंकों के बीच का अंतर दो होगा तो उनका अंतर नौ दूनी अठारह आएगा। जैसे मान लीजिए कि देखिए तीन और सात ले रहे हैं तो कितने का अंतर है, चार का अंतर है, तो सैंतीस और तिहत्तर में कितने का अंतर होगा, चार का अंतर था ना, तो नौ चौका छत्तीस का अंतर होगा, क्योंकि नौ गुने अंकों का अंतर के बराबर अंतर होता है। कब अंतर ऐसा निकलता है, जब ओरिजिनल संख्या हो और संख्या के स्थानों को बदल दिया जाए, तब का जो अंतर होता है वो नौ गुने अंकों का अंतर होता है। ठीक है, अब जैसे मान लीजिए कि सात और तीन ले रहे हैं तो अंतर कितने का है, चार का। तो संख्या जो बनेगा, संख्या जो सात और तीन से बने और उसको पलट के बने तो तिहत्तर और सैंतीस बन रहा है। तो पता है तिहत्तर और सैंतीस के अंतर जो होगा, चूंकि उनके अंकों का अंतर चार है, इसलिए उन संख्याओं का अंतर नौ चौका छत्तीस ही होगा। ठीक है, ये कहाँ यूज होता है। अच्छा, योग क्या होता है, तो योग के लिए भी आप समझ लीजिए, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। अगर योग मुझे निकालना होगा तो इन दोनों को जोड़ेंगे तो दस ए और ए ग्यारह है, यानी कि दोनों का योग जो होगा सो दस ए प्लस बी होगा, ग्यारह सॉरी ग्यारह ए प्लस बी होगा, यानी कि अगर योग पता लगाना होगा तो योग हमेशा कटेगा कितना से, ग्यारह से, और अंतर हमेशा कटेगा किससे, नौ से। खैर मैं इस सवाल पर आता हूं, ये ध्यान देना है आपको। सवाल आपका क्या है पता है? सवाल कह रहा है कि यदि दो अंकों की एक संख्या के अंकों का योग, अंकों के योग की पांच गुना है, तो अंक के योग की पांच गुना है, यदि संख्या में नौ जोड़ दिया जाए तो अंकों के स्थान परस्पर बदल जाते हैं। संख्यों के अंक, अंकों के योग का पांच गुना, तो सोचिए अंकों के योग का पांच गुना है, यानी कि ए प्लस बी का पांच गुना है संख्या, एक संख्या अपने अंकों के योग का पांच गुना है, दस ए प्लस बी ये पांच गुना है, और अगर नौ जोड़ दिया जाए इसमें, यानी कि दस ए प्लस बी में क्या जोड़ दिया जाए, ये संख्या मान ली है, संख्या है सो अपने अंकों के योग का पांच गुना है, और अगर इसमें नौ जोड़ दिया जाए तो पता है अगर नौ जोड़ दिया जाए तो संख्या के स्थान परस्पर बदल जाते हैं, यानी कि नौ जोड़ने पर संख्या के परस्पर अंतर बदल जाते हैं, अर्थात यानी कि यानी कि आप समझ पा रहे हो, संख्या स्थान बदलने पर बनी संख्या में कितने का अंतर है, नौ का। ठीक है, आप वैसे एक एक नियम से ही बना लीजिए, यानी कि मैं लिख सकता हूं यहाँ पर दस ए प्लस बी प्लस नौ, और यहाँ पर पलट जाएगा ये दस बी प्लस ए हो जाएगा। इसको कैलकुलेट कीजिएगा तो यहाँ पर मिल जाएगा नाइन ए प्लस नाइन और बटा नाइन बी, यानी कि ए प्लस बी बराबर जानते हैं कितना हो जाएगा, यानी कि ए माइनस बी बराबर आ जाता होगा आपको, ए माइनस बी बराबर नौ वन आ जाता होगा। यानी कि मुझे ऐसा होना चाहिए कि दोनों का अंकों का अंतर कितना हो, एक। ऐसे भी सोचिए ना, यहाँ पर अंतर दोनों एक संख्या दूसरी संख्या से नौ बड़ी है, यानी कि अंकों का अंतर पक्का कितना रहता होगा, एक। ऐसे या तो तीन चार हो, चार पाँच हो, पाँच हो, और पाँच गुनी में तो चार पाँच ही होगा। क्यों पाँच गुनी? पाँच गुना होने का मतलब पाँच के मल्टीपल में, पाँच के मल्टीपल में लगातार संख्या जो एक के अंतर पर हो वो पैंतालीस है। आज अगर आपको सोल्व करना है तो यहाँ से सोल्व करना होगा, इसको भी सोल्व कीजिए, रिजल्ट मिलेगा आपको। ये संख्या निश्चित तौर पर कौन सा होगा, पैंतालीस होगा, फोर्टी फाइव। कैसे? आपको जैसा कि पता है कि यहाँ पर फाइव ए दे दिया, फाइव ए प्लस बी, यानी कि आप निकाल सकते हैं इससे five A plus five B मैं इस, ये अगर आप लिख लिए हो तो इधर मिटाता हूँ। ये सवाल अगर आप जानते हो तो हिट एंड ट्रायल से बना सकते हैं, लेकिन ऑथेंटिक अगर बनाने की बात है तब तो ये आया हमारा A plus A minus B बराबर पाँच, ए माइनस बी बराबर वन, और यहाँ लिखिएगा तो ये मिलेगा five A plus five B बराबर दस ए प्लस बी। आप कैलकुलेट कीजिएगा तो ये फोर बी आ रहा होगा और ये फाइव बी आ रहा है, यानी कि यहाँ पर आप सॉरी फोर बी आ रहा है और ये फाइव ए आ रहा है। यहाँ पर आप देखिएगा तो ए और बी का अनुपात फाइव इज टू फोर होगा, पाँच और चार होगा, यानी कि आप क्या नहीं लग रहा है इन दोनों का अंतर जो है सो एक है, तो यही संख्या क्या होंगे, ओरिजिनल संख्या होंगे, यानी कि ए बराबर चार और बी बराबर क्या होंगे, पाँच। तो संख्या जो होगा सो दस चौका चालीस और प्लस पाँच संख्या होगा पैंतालीस, और उनके अंकों का योग जो होगा सो कितना होगा, नौ होगा। तो ये थोड़ा लेंदी हो गया, लेकिन आप जरा सा समझिए, मुझे दिख गया था कि अगर दोनों दो संख्याओं के, मुझे दिख गया था कि अगर दो संख्याओं के अंतर, अंकों के अं, दो संख्याओं के अंतर कितने हैं, नौ, एक संख्या दूसरे से नौ बड़ी है, इसका मतलब दोनों के अंकों का अंतर कितना होगा, एक। वही आप कैलकुलेट किए तो निकला एक। दूसरा कह रहा था कि अब जो संख्या बनेगी उन अंकों को जोड़कर पांच गुनी बनेगी, पांच गुनी यानी कि पांच के मल्टीपल में बनेगी। तो सोचिए जरा कि ए प्लस बी का आ, कितना वैल्यू होगा कि वो पांच गुना बनने पर आ, पांच गुना बनेगा। अब जरा सा हमको पता है कि भाई पांच गुना बनने के लिए अनुपात निकालेंगे तो ए अनुपात बी का आ जाएगा फाइव इज टू फोर। मैं देख रहा हूं कि ये ठीक तो है, पाँच चार नौ, नौ पचे पैंतालीस बन सकता है इससे, और इन दोनों के बीच का अंतर भी कितना है, एक, यानी कि संख्या पैंतालीस था। तो थोड़ा सा ये लेंदी है, लेकिन अगर आपको कॉन्सेप्ट है तो डायरेक्ट आपको आंसर आता होगा पैंतालीस और चौवन, ठीक है, ऑप्शन से भी। तो पूछता है अंकों का योग, तो पाँच चार नौ। सवाल एट्टी फाइव देखिएगा, दो अंकों की संख्या का इकाई अंक दहाई अंक का दोगुना है। फिर देखिए इसी कह रहा है इकाई अंक दहाई अंक का दोगुना है, ठीक है। यदि अंकों का बदल दिया जाए तो नई संख्या पुरानी संख्या से सत्ताईस अधिक होगी। देखिए फिर वही बात है, सत्ताईस अधिक है, इसका मतलब ये है कि nine into A minus B बराबर सत्ताईस है, क्योंकि संख्या के दस ए प्लस बी माइनस दस बी प्लस ए, इनका अंतर होना चाहिए सत्ताईस, तो ये आ जाएगा यही, यानी कि ए माइनस बी बराबर कितना होगा, तीन। अगर ए माइनस बी बराबर तीन आ रहा है और कह रहा है तो ए माइनस बी बराबर तीन आ रहा है, तो ये तो ऑप्शन ऐसी कैंसिल।
ये भी ऑप्शन ऐसी कैंसिल। अब ये तिरसठ और ये छत्तीस बच गया। कह रहा है कि पुरानी संख्या निकालना है हमको, और कह रहा है नई संख्या पुरानी से सत्ताईस अधिक होगी, नई संख्या पुरानी से सत्ताईस अधिक होगी और दुगनी है तो दुगनी तो पता लग ही रहा है, यानी कि दुगनी है और अंतर तीन है तो छः और तीन होना चाहिए ये, ठीक है, ऑप्शन में छः तीन, लेकिन तिरसठ की छत्तीस कहता है कि बदल दी, दिया जाए तो नई संख्या पुरानी से सत्ताईस अधिक है, तो नई संख्या जो है सो पुरानी से सत्ताईस अधिक है और पुरानी निकालना है तो पुरानी छत्तीस होगा, तभी ना सत्ताईस अधिक होगा तिरसठ, तो पुरानी हो जाएगा यहाँ पर छत्तीस। पता लग जा रहा था जी तीन का अंतर है तो छः और तीन होगा ऑप्शन में, तो यही दोनों दिया हुआ है, ठीक है। मुझे लगता है कि बात समझ में आया होगा। संख्या ऑप्शन से ही बना सकते हैं भी, और डायरेक्ट अगर थ्योरी से बनाते हैं तो ए माइनस बी बराबर तीन लिखा हुआ था, और मुझे पता है कि एक और बोल रहा है कि इकाई अंक दहाई अंक से दुगना है तो ए अनुपात बी का हो जाता वन इस टू टू, इकाई अंक दहाई अंक से दुगना है ऐसे हो जाता तो ये दो अनुपात एक यानी कि अंतर एक, एक बराबर कितना तीन, एक बराबर तीन तो दो बराबर छः और एक बराबर तीन यानी छत्तीस हो जाता और तिरसठ हो जाता। यहाँ पर पुरानी संख्या पूछ रहा है, बाद वाली नई संख्या सत्ताईस अधिक है, इसलिए पुरानी संख्या निकालना है तो छत्तीस। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। ये सब बन भी गया होगा सबसे। अगर मान लो कि लगातार कोई बना के देख रहे होंगे तो मुझे नहीं लगता कि कोई इसमें डाउट रहेगा। एक कक्षा में लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या से पाँच गुनी है। एक कक्षा में लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या से पाँच गुनी है, यानी कि लड़का की संख्या लड़कियों की संख्या से पाँच गुनी है। आसान सा सवाल, ये पाँच गुनी है। कहता है निम्न से कौन सी कक्षा के कुल बच्चों की संख्या नहीं है। पाँच गुनी है तो छः से कटना चाहिए, ये नहीं कट रहा है छः से, ये कट रहा है सौ सौ से, ये नहीं कट रहा है छः से, ये भी नहीं कट, पाँच एक छः पच्चीस तीस नहीं हो सकती है। तो नहीं हो सकती है, मैं तो सभी कट रहा है, ये भी कट रहा है, ये भी कट रहा है, ये भी कट रहा है, केवल नहीं कट रहा है सो कौन नहीं कट रहा है पैंतीस, तो ये नहीं हो सकती है क्योंकि जो संख्या होना चाहिए फाइव इस टू वन के अनुपात में होना चाहिए, यानी कि दोनों का योग छः से कटना चाहिए, जो नहीं कटेगा वो आंसर नहीं होगा। तो जो नहीं कट रहा है वही चुनना था, यानी थ्री फाइव आंसर नहीं होगा। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। देखिए ऐसे देता है कि आप पढ़े होंगे जानवरों की संख्या मुंडी और पैर गिनता है, तो आपको एक मानकर भी बना सकते हैं, इसको ट्रिक से भी बना सकते हैं, लेकिन मुझे मानना है कि जो सवाल आसानी से बनता है एक्स पर, उसको एक्स पर ही बनाइए, ज़्यादा उसमें कुछ सोचना नहीं है। भेड़ और गडेरिया की एक समूह में सोलह पैर हैं जो सिर की संख्या से दस अधिक है, यानी कि पैरों की संख्या कितना है, पैर कुल पैर, कुल पैर सोलह और कुल सिर कुल सिरों की संख्या क्या है पता है? सिरों की संख्या पैरों से दस अधिक है, सॉरी दस कम है, यानी सिर की संख्या दस अधिक है। गड़ेरिया एक समूह में सोलह पैर हैं जो सिर की संख्या से दस अधिक है। पैर है ना, तो सिर की संख्या से दस अधिक है, तो सिर की संख्या छः होगा। अब जरा सोचिए, टोटल सिर छः हैं, यानी कि गड़ेरिया का पैर एक, गड़ेरिया का पैर ए, गड़ेरिया का पैर कितना दो, और भेड़ का पैर चार, गड़ेरिया के पैर दो। मैं मान लिया कि गड़ेरिया की संख्या कितना, भेड़ की संख्या मान लिए ए और गड़ेरिया की संख्या मान लिए बी, तो four A plus two B बराबर कितना, या फिर आप सोचिए ना टोटल संख्या कितना है, मुंडी कितना है छः। अगर मैं गड़ेरिया मान लूं, किसका निकालना है, भेड़ का, चलो मैं भेड़ का मानता हूं। अगर भेड़ की संख्या मान लूं, किसी का भी मान सकता हूं, भेड़ का संख्या अगर मान लूं एक्स, तो गड़ेरिया कितना होगा, गड़ेरिया की संख्या हो जाएगा सिक्स माइनस एक्स। बोलिए क्यों? क्योंकि मुझे पता है कि कुल मुंडी तो एक एक होगा, भले पैर अलग अलग हो, लेकिन मुंडी एक ही होगा, और मुंडियों की संख्या भेड़ का मान लिए एक्स, तो गड़ेरियों की संख्या कितना होगी सिक्स माइनस एक्स। माने उसी को जो निकालना है, यानी भेड़ों की संख्या निकालना था, और मुझे पता है भेड़ के चार पैर लेकिन गड़ेरियों के दो दो पैर, और ये टोटल पैरों की संख्या अगर जोड़िएगा तो मिलेगा कितना सोलह। कैलकुलेट कीजिए, चार एक्स प्लस बारह माइनस टू एक्स बराबर सोलह। कहने का मतलब कि टू एक्स बराबर चार और एक्स बराबर कितना टू। तो कहने का मतलब भेड़ों की संख्या टू है। डायरेक्ट भी बना सकते हैं, लेकिन आप समझिए कि एक्स मानकर बनाया करिए, ये आसानी से बन जाता है, कोई इसमें दिक्कत नहीं है। पढ़ता हूँ, भेड़ों की संख्या एक्स माने हैं तो चार चार पैर, तो इसलिए चार एक्स, और गडेरिया की संख्या सिक्स माइनस एक्स माने हैं क्योंकि कुल मुंडी सिक्स है, यानी लोग सिक्स सिक्स है। भेड़िया भेड़िया सॉरी गडेरिया और भेड़ को मिलाकर पढ़ता हूँ। एक चिड़ियाघर में चूहे और कबूतर हैं, एक चिड़ियाघर में चूहे और कबूतर हैं। यदि कुल, एक चिड़ियाघर में चूहे और कबूतर हैं, यदि कुल नब्बे सिर हैं, यदि कुल नब्बे सिर हैं तथा 224 पैर हैं, तो कबूतरों की संख्या क्या है? एक चिड़ियाघर में चूहे और कबूतर हैं, यदि कुल नब्बे सिर हैं, देखो कुल सिर कितने नब्बे, यानी व्यक्ति नब्बे हैं, टोटल नब्बे हैं, और पैरों की संख्या 224 है, और कबूतरों की कुल संख्या निकालना है। भाई साहब कबूतर और चूहे हैं, चूहे के दो पैर और कबूतर के चार, चूहे के चार पैर और कबूतर के दो पैर, तो ये चार पैर और ये दो पैर। अब मुझे कबूतरों की संख्या मान लिया मैं एक्स, कबूतरों की संख्या माना कितना एक्स, तो चूहों की संख्या कितना नब्बे माइनस एक्स। कबूतर अगर मान लो एक्स कबूतर मान लिए एक्स, तो चूहों की संख्या कितना? नब्बे टोटल जानवर, तो नब्बे माइनस एक्स, और कबूतरों के दो दो पैर और चूहों के कितने? चार पैर, और जोड़ेंगे तो कितना मिलेगा? टोटल पैर, टोटल मिल जाएगा कितना? दो सौ चौबीस। कैलकुलेट कीजिएगा, एक्स आएगा, आंसर होगा, यानी कि टू एक्स प्लस नौ चौका छत्तीस, तीन सौ साठ माइनस चार एक्स और बराबर दो सौ चौबीस है, यानी कि दो सौ चौबीस घटाएंगे तो छः चार दस, तीन दो पाँच और एक एक सौ छत्तीस और बराबर टू एक्स हो जाएगा। एक्स बराबर हो जाएगा छः दूनी बारह, आठ दूनी सोलह, सिक्सटी एट, यानी कि अड़सठ किसकी संख्या थी? कबूतरों की। देखो मानेंगे उसी को जो इसको निकालना होगा, जीवन में मानेंगे उसी को केवल जिसको निकालना है, यहाँ पर भी मानेंगे उसी को जिसको निकालना होगा, क्योंकि ऑप्शन में वो डायरेक्ट मिल जाएगा, ठीक है, इसलिए निकालते हैं उसको। हम्म तो एटी नाइन, कुछ संख्या में घोड़े और उतनी ही संख्या में आदमी कहीं जा रहे हैं, जितना घोड़ा उतने ही आदमी कहीं जा रहे हैं। कुछ संख्या में घोड़े और उतनी ही संख्या में आदमी कहीं जा रहे हैं, ठीक बात है। अब कहता है कि आधे मालिक तो अपने घोड़ों पर बैठे हैं, यानी कि जो आदमी है सो घोड़ा पर आधा बैठल है। मान लीजिए कि एक घोड़ा और एक आदमी है, और आधा आदमी, घोड़े की संख्या एक्स और आदमी की संख्या भी एक्स है, जितना घोड़ा उतना आदमी, और आधा घोड़ा है ना, आधा आदमी है जो घोड़ा पर बैठल है। अब सोचो कि आधा आदमी का पैर नीचे में नहीं होगा, जबकि शेष अपने घोड़ों का नेतृत्व पैदल चल रहे हैं। यदि जमीन पर चल रही टांगों की संख्या सत्तर है, भाई साहब चार एक्स घोड़ों का चार एक्स पर तो जरूर होगा, और आधा घोड़ा यानी कि एक्स बटा टू, आधा आदमी एक्स बटा टू का पैर दो को जरूर होगा जमीन पर, और ये मिला के सत्तर आ रहा होगा, यानी कैलकुलेट कीजिएगा तो आंसर हो जाएगा यानी कि फाइव एक्स बराबर सत्तर, तो चौदह बराबर कितना, एक्स बराबर कितना चौदह, ये टू से टू कैंसिल हो रहा होगा, यानी चौदह। तो बताएं घोड़े कितने हैं, हम घोड़ा की संख्या कितना माने हैं एक्स, तो चौदह, चौदह घोड़े थे, चौदह चौदह घोड़ा और चौदह आदमी, तो चौदह चौका छप्पन पैर घोड़ा के, ठीक है, और सात पैर, सॉरी चौदह चौका छप्पन पैर घोड़े के और सात आदमी, सॉरी चौदह आदमी में से चौ सात आदमी तो बैठल है और सात आदमी नीचे है, तो सात दूनी चौदह पैर आदमियों के, छप्पन घोड़ों के पैर और चौदह आदमी के, तो छप्पन चौदह कितना सत्तर। पढ़ते हैं। और ये आज का एक अंतिम सवाल, अंतिम सवाल देखते हैं इसका।
एक फुटबॉल टूर्नामेंट में टूर्नामेंट में सात विभिन्न टीमों के लिए सतासी खिलाड़ी हैं। सात टीमों के लिए सतासी टोटल खिलाड़ी हैं कुल, और प्रत्येक टीम में कम से कम बारह खिलाड़ी हैं। तो किसी एक टीम के लिए सबसे बड़ी संख्या कौन सी है? प्रत्येक टीम में कितने खिलाड़ी हैं? बारह। तो बारह बारह खिलाड़ी हैं तो सात टीम में तो बरसते चौरासी लोग तो जरूर होंगे, चौरासी खिलाड़ी जरूर होंगे। यानी कि चौरासी खिलाड़ी, लेकिन टोटल सतासी है, यानी कि चौरासी घटाऊंगा तो तीन बचेगा, अर्थात तीन बारह खिलाड़ी तो थे ही थे। किसी टीम किसी टीम में बारह प्लस तीन ज़्यादा होंगे, यानी कि पंद्रह खिलाड़ी रहा होंगे, रहे होंगे। बाकी सब में छः टीम में बारह, बाकी छः में बारह बारह खिलाड़ी होंगे, और एक टीम में एक एक टीम में बारह प्लस तीन यानी पंद्रह खिलाड़ी होगा एक टीम में, और बाकी टीमों में कितने खिलाड़ी होंगे? बाकी टीम में खिलाड़ी होंगे छः टीमों में बारह बारह, तो हो जाएगा, तो हो जाएगा क्या? तो हो जाएगा आपको टोटल संख्या कितना? सत्तर। समझ पा रहे हैं बात? यानी कि बारह बारह के हिसाब से अगर सातों में देखते हैं तो चौरासी आता है, और हमारे खिलाड़ी टोटल कितने हैं? सतासी, यानी तीन खिलाड़ी किसी एक टीम में ज़्यादा होंगे, तो बारह तीन पंद्रह खिलाड़ी होंगे एक टीम में। तो कहता है सबसे बड़ी संख्या कौन सी है किस टीम की? तो बड़ी संख्या पंद्रह होगा, जो टीम की संख्या सबसे बड़ी होगा वो पंद्रह होगा। मुझे लगता है कि बातें समझ में आ रहा होगा। मैं लगातार आपको प्रयास कर रहा हूँ कि रुक्मिणी एक बुक जो आपको बताया गया है उसको सोल्यूशन आप देख रहे होंगे। उम्मीद करता हूँ कि सभी लोग इसका फ़ायदा उठा पाएंगे, क्योंकि आप अगर बढ़िया से देखते हैं तो एक एक दिन में टॉपिक आपको ख़त्म हो जाएगा। अगर बीस बीस क्वेश्चन ही बनाते हैं, पच्चीस बीस जिसको इधर छुट्टियाँ हैं तो उसमें मैं लगातार रिकॉर्ड भी करूँगा ज़्यादा, और आपको लगभग सभी टॉपिकों के सोल्यूशन दे दूँगा। बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह से देखते रहिए। जय हिंद।